नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। देखिए, लगातार चीन और भारत का विवाद बढ़ता चला जा रहा है और विपक्ष की पार्टियां लगातार ये कह रही हैं कि आखिर नरेंद्र मोदी क्यों चुप्पी साधे हैं, बीजेपी आरएसएस का चीन के विवाद से क्या संबंध है। लगातार पवन खेड़ा कह रहे हैं, जयराम रमेश कह रहे हैं, राहुल गांधी कह रहे हैं। इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी जो है प्रधानमंत्री चुप्पी नहीं तोड़ रहे हैं। आपको बता दें साफ तौर पर कि पूरा विवाद ये है कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग में दोनों देशों के सैनिकों के बीच लगभग 9 दिसंबर से 2022 का 9 दिसंबर आपको याद होगा, लगातार झड़प चल रही है और झड़प चलने के बावजूद भी आप ये समझ सकते हैं कि प्रधानमंत्री ने कोई विशेष टिप्पणी नहीं की। आपको बता दें कि भारतीय सेना का कहना है कि झड़प में दोनों देशों के कुछ सैनिक घायल हुए हैं, लेकिन घायल होने वाले सैनिकों में चीन के सैनिकों की संख्या ज्यादा है। तो ये बताइए ना आप कि जब हमारे 40 मरते हैं तो हम 400 मार देते हैं, लेकिन ये मार पीट कब तक चलती रहेगी? आप ये बताइए, चीन जो बड़े-बड़े दावा कर रहा है कि अरुणाचल प्रदेश उनका है, पाकिस्तान दावा कर रहा है कश्मीर उनका है, आप ये बताइए भारत देश पर ही दावा करने के लिए क्यों आ रहे हैं? और भारत देश पर जब कोई आवाज उठाई जा रही है, जब आउट ऑफ कंट्री आक्रमण कर रहे हैं, घुसपैठी कर रहे हैं, तो यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शांत क्यों है? जब पवन खेड़ा आपसे साफ तौर पर कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी मेरे से बात करें ना, वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि बीजेपी आरएसएस की मिलीभगत है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो मुख्यमंत्री होते हुए वो लगातार चीन जाते रहे हैं। तो ये कौन सी बातें निकल कर आ रही हैं? इतनी सारी बातें निकलने के बावजूद भी भारत देश के प्रधानमंत्री चुप्पी क्यों साधे हुए हैं, ये बड़ा सवाल है। आखिर चीन के जो आला कमान है उनसे बात क्यों नहीं करते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी? ये खून खराबा कब तक चलता रहेगा? भले ही हम जीतते हैं, भले ही हम मुंह तोड़ जवाब देते हैं, भले ही हम यहाँ पर जो है चीन की ऐसी तैसी कर देते हैं, लेकिन सवाल यहाँ पर खड़ा होता है कि कब तक अरुणाचल प्रदेश पर जो है चीन निगाहें टिकाए रह, रख, रखेगा। लेकिन यहाँ पर प्रधानमंत्री को चुप्पी तोड़नी चाहिए और जो विपक्ष सवाल खड़े कर रहे हैं उनका जवाब देना चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि बीजेपी आरएसएस की क्या मिलीभगत हो सकती है चीन से। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।